Welcome student, welcome to our channel. आज हम क्लास नाइन का मैथ टू का chapter number one basic concept geometry ये हम पढ़ने वाले हैं। तो इसके कुछ basic concepts हैं, वो सबसे पहले आपको क्लियर होने चाहिए। तो सब में पहला है point. देखिए बच्चों, point क्या है? An exact location and position, के कोई भी चीज की लोकेशन पोजीशन बताने के लिए ये यूज किया जाता है। और जो point होता है इट हैज नो साइज, यानी कि इसका कोई साइज नहीं होता, ना उसकी लेंथ है, ना ब्रेड्थ होती है और ना उसकी हाइट होती है। ओनली पोजीशन, इसकी सिर्फ पोजीशन होती है। Point usually have a name, often a letter like A और B, C, X, Y, Z. तो जो point होता है उसको हम कैपिटल लेटर के नेम देते हैं। जैसे एक point हमने बना दिया, इसका हम नाम दे देंगे point ए। हम एक और point ले लेते हैं, इसको हम नाम देंगे point बी। तो जो भी point है, यानी कि एक शार्प पेंसिल से या शार्प पेन की निब से कोई हम डॉट बनाते हैं, तो ऐसे डॉट को हम point कहते हैं। इसको हम नाम दे सकते हैं point सी। तो ए से लेकर जेड तक कोई भी लेटर से हम इसको बता सकते हैं। जैसे कि ये point पी है, जैसे कि ये point एम है। तो इस तरह किसी भी लोकेशन को, किसी पोजीशन को बताने के लिए हम यूज करते हैं point. चलिए नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की तरफ बढ़ते हैं। बच्चों हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है plane. अब plane क्या चीज है? A plane is a flat surface with no thickness. ये एक फ्लैट सरफेस है, कोई भी सरफेस हो सकती है और उसकी कोई थिकनेस नहीं होती। A plane has no thickness and goes on infinite. तो ये चारों तरफ से जो होता है इनफाइनाइट होता है, इसकी कोई हद नहीं होती है। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं इस फिगर के अंदर plane, कोई भी चीज हमें ड्रॉ करने के लिए plane की जरूरत होती है। There are only two dimensions on plane. Plane के सिर्फ दो डायमेंशंस होते हैं, इसकी लेंथ होती है और इसकी ब्रेड्थ होती है। plane की हाइट नहीं होती, इसकी लेंथ होती है, ब्रेड्थ होती है, बट इसकी हाइट नहीं होती। अब plane के कुछ एग्जांपल्स हम बता रहे हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं पेपर ऑफ नोटबुक, तो ये भी एक plane है। पेपर ऑफ बुक वो भी plane है जिसके ऊपर हम कोई चीज ड्रॉ कर सकते हैं, लिख सकते हैं, तो ये भी पेपर ऑफ नोटबुक है। आपका जो ब्लैक बोर्ड होता है ये भी एक एग्जाम्पल ऑफ plane है। और इसी तरह जो है जो भी चीज आप लिखने के लिए यूज करते हैं वो तमाम एग्जाम्पल्स ऑफ plane है। ये भी एक ग्रीन बोर्ड है, ये भी एक एग्जाम्पल ऑफ plane है। तो plane क्या होता है? कोई भी एक फ्लैट सरफेस होती है जिसके ऊपर हम कोई फिगर ड्रॉ कर सकते हैं। तो plane की हाइट नहीं होती, उसकी लेंथ होती है, ब्रेड्थ होती है, उसकी कोई थिकनेस नहीं होती है। चलिए नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की तरफ बढ़ेंगे। अब हमारा अगला कॉन्सेप्ट है line. line क्या चीज है स्टूडेंट? अब देखिए geometry की कोई भी फिगर जो है वो point से मिलकर बनती है। कि जैसा कि हम साइंस में पढ़ते हैं ना, cell is the basic unit of life, कोई भी जानदार सेल से बनता है। इसी तरीके से geometry की कोई भी फिगर वो point से मिलकर बनी होती है। अब इसके अंदर सब में पहले हम देख रहे हैं line. Line is a straight path of points that has no beginning and no, तो ये point से मिलकर बनी है। देखिए इसके ऊपर जो है पॉइंट्स हैं और पॉइंट्स को पॉइंट्स जुड़ते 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 ये line तैयार हुई है।
इसकी कोई बिगनिंग नहीं होती और कोई इसका एंड नहीं होता, इसकी कोई शुरुआत नहीं होती और उसका कोई एंड नहीं होता। हम इसको एरो मार्क से डिनोट करते हैं। तो ये एरो मार्क ये बताते हैं कि ये यहाँ से भी इनफाइनाइट है, यहाँ से भी इनफाइनाइट है, यानी कि ये आगे बढ़ती जा रही है। Line has no thickness, line की कोई थिकनेस नहीं होती, इसकी कोई मोटाई नहीं होती। Extends in both the direction without end, और ये बोथ द डायरेक्शन में ये इनफाइनाइटली तौर पर एक्सटेंड होती रहती है। A line has no end, इसका कोई एंड नहीं होता। अब लाइन को भी हम कोई दो point लेकर डिनोट कर सकते हैं, जैसे कि हम लिखेंगे line A B, okay student, या फिर लाइन को एक सिंगल लेटर से भी डिनोट किया जा सकता है। अब यहाँ पर जैसे point का नाम देता हूँ एल, तो इसको आप बोलेंगे लाइन एल। तो इस तरीके से लाइन को कोई दो point से भी आप डिनोट कर सकते हैं या फिर एक सिंगल लेटर से भी इसको नाम दिया जा सकता है, जैसे कि हमने यहाँ पर आपको बताया है। तो इसको आप कोई दूसरा नाम भी दे सकते हैं, line P Q, line M N, okay, single letter से भी आप इसको बता सकते हैं। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की तरफ बढ़ेंगे। हमारा अगला कॉन्सेप्ट है line segment. A line segment is a portion of line that has two end points. तो जो line segment होता है, लाइन का ही एक छोटा सा टुकड़ा होता है, उसके दो एंड point होते हैं, यानी कि हम इसको मेजर कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं ये line segment है और इसके दो एंड point है, इसके हम नाम भी दे सकते हैं, जैसे इसका नाम हम देंगे पी क्यू, तो इसको आप लिख सकते हैं सेगमेंट पी क्यू। इसको आप स्केल के जरिए मेजर कर सकते हैं। When it does have end it is called line segment. इसके एंड होते हैं, ये लाइन का एक छोटा सा टुकड़ा है जिसको हम मेजर कर सकते हैं, इसको हम बोलेंगे सेगमेंट ए बी, या फिर इसको आप शॉर्ट में सेग ए बी भी लिख सकते हैं। Understood student? चलिए अब हम देखते हैं difference between line and line segment. Line और line segment में क्या डिफरेंस है बच्चों? लाइन को हम मेजर नहीं कर सकते, यहाँ पर आप देख रहे हैं लाइन दोनों तरफ से भी इनफाइनाइट होती है, ये एरो मार्क से हम इसको बताते हैं, यानी कि दोनों तरफ से इनफाइनाइट होती है, जब जबकि line segment दोनों तरफ से फाइनाइट होता है, इसको हम मेजर कर सकते हैं। लाइन को हम मेजर नहीं कर सकते, line segment को हम मेजर कर सकते हैं। अब जैसे कि यहाँ पर देखिए लाइन है, ये लाइन ए बी कहलाएगी और इसका छोटा सा पार्ट अगर आप ले लेंगे तो ये हो जाएगा line segment, को आप बोलेंगे सेगमेंट ए बी। चलिए नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है हमारा ray. Ray is also portion of a line that has one end point and extend in one direction infinitely. जो रे होती है एक तरफ से फाइनाइट होती है, एक तरफ का एंड हमें मालूम होता है और दूसरी तरफ का एंड हमें मालूम नहीं होता है। वहां पर हम एरो मार्क से डिनोट करते हैं कि ये रे आगे बढ़ती जा रही है। जैसे कि अगर हम टॉर्च ऑन करते हैं उसके जरिए जो रेज निकलते हैं वो रेज आप देखते हैं कि वो तो टॉर्च से निकल रहे हैं, यहाँ से इसका स्टार्टिंग point मालूम है लेकिन इसका एंड point हमें मालूम नहीं है। तो ये भी लाइन का एक पार्ट होता है। अब देखिए इस एग्जाम्पल के अंदर, इस फिगर के अंदर आप रे ए बी को देखिए। अब इस रे के ऊपर आप ध्यान दीजिए, ये ए से हमें मालूम हो रहा है कि ये स्टार्ट हो रही है लेकिन इसका एंड point में मालूम नहीं है। तो ये एक तरफ से फाइनाइट होती है और एक तरफ से इनफाइनाइट होती है, इसको हम रे ए बी पढ़ते हैं। चलिए इस फिगर के अंदर आप देखिए इसको हम किस तरह पढ़ेंगे, ray E F, यानी कि ये एक तरफ से फाइनाइट होती है और एक तरफ से इनफाइनाइट है। ये भी लाइन का एक पार्ट। चलिए अब तक के जो कॉन्सेप्ट हुए थोड़ा सा हम रिवाइज कर लेते हैं, जैसे कि point, point has no size और शेप जस्ट पोजीशन। यहाँ पर आप देख रहे हैं point एम बताया गया, उसको इस तरीके से हम लिखते हैं। उसके बाद हमने पढ़ा था line is a straight path of points, ये point से बना हुआ एक पाथ है that has no beginning no end, जिसका कोई बिगिनिंग नहीं होता और जिसका कोई एंड नहीं होता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं लाइन एक्स वाई। नेक्स्ट हमने पढ़े थे a line segment is a portion of a line that has two end. ये लाइन का एक छोटा सा पार्ट होता है, छोटा सा एक टुकड़ा होता है जिसको हम मेजर कर सकते हैं, उसके एंड point होते हैं। यहाँ पर point ए और point बी एंड point है, ये line segment है। चलिए नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है हमारा ray. Ray is a portion of a line, ये भी लाइन का एक टुकड़ा होता है that has one end point and one extend forever in one direction, जिसका एक एंड point होता है लेकिन दूसरा एंड point हम मालूम नहीं कर सकते, वो इनफाइनाइटली आगे जाती है। तो इसको हम पढ़ेंगे रे पी क्यू। चलिए coordinate of points and distance ये देख लेते हैं कि यहाँ पर एक नंबर लाइन दी गई है, तो आप ऑब्जर्व कीजिए ये नंबर लाइन है। नंबर लाइन में आपको कुछ नंबर्स नजर आ रहे हैं zero one two three four five, ये आगे एक्सटेंड हो रहे हैं। उसी तरह minus one minus two minus three minus four and minus five ये आगे एक्सटेंड हो रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर जो ए है वो किसको दर्शाता है, माइनस फाइव को बताता है। जो point बी है वो माइनस थ्री को बताता है, जो point सी है माइनस टू को बताता है, जो point ओ है वो जीरो को बताता है, जो point डी है वो वन को बताता है और जो point ई है वो थ्री को बताता है। तो आप लिखेंगे the coordinate of point A is minus five, यानी कि माइनस फाइव point ए का कोऑर्डिनेट है। उसी तरह आप लिख सकते हैं the coordinate of point B is minus three, यानी कि जो नंबर जिस point को बताता है वो नंबर उस point का कोऑर्डिनेट कहलाता है। इसी तरह यहाँ पर हम बात करेंगे point डी की, तो आप लिख सकते हैं the coordinate of point D is one. इसी तरह आप लिख सकते हैं the coordinate of point E is three. We hope that you have understood the concept of coordinate. Coordinate मतलब ऐसा नंबर जो किसी point को बताता है तो वो नंबर उस point का कोऑर्डिनेट कहलाता है। अब हम देखेंगे distance between two points. Two points के दरमियान का डिस्टेंस क्या होता है। To find the distance between two point consider their coordinates and subtract the smaller coordinate from the large. अब यहाँ पर आप देखिए नंबर लाइन के अंदर आप देख सकते हैं जो point O है, point O का कोऑर्डिनेट जीरो है, point D का कोऑर्डिनेट वन है, point E का कोऑर्डिनेट थ्री है। अब यहाँ पर अगर आपको मालूम करना है फॉर एग्जांपल ए से लेकर ई तक का डिस्टेंस क्या है, तो यहाँ पर आप किस तरीके से डिस्टेंस मालूम करेंगे, तो उसके लिए एक फार्मूला है बच्चों। वो फार्मूला है the distance between two point is equal to larger coordinate minus smaller coordinate. चलिए इस फार्मूले को हम अच्छी तरह समझते हैं। जैसे कि आपको मालूम करना है डिस्टेंस बिटवीन ए ई, तो आप उसको इस तरीके से लिखेंगे distance of A comma E, या फिर इसको आप लिख सकते हैं लेंथ ऑफ ए, इस तरह भी आप लिख सकते हैं, या distance of A comma E, इसका मतलब है ए से लेके ई तक का डिस्टेंस। तो सबसे पहले हम देखेंगे ए के कोऑर्डिनेट क्या है और ई के कोऑर्डिनेट क्या है। Coordinate of point A is minus five and coordinate of point E is three. अब हम देखेंगे कि माइनस फाइव और प्लस थ्री के अंदर विच वन इज ग्रेटर, तो आप देखेंगे ग्रेटर कोऑर्डिनेट है थ्री, तो minus five is less than three या three is greater than five. अब फार्मूले के ऊपर आते हैं। फार्मूले में क्या है, distance between two point is equal to larger coordinate minus smaller coordinate. तो यहाँ पर आपको मालूम करना है distance of A E is equal to, अब देखिए लार्जर कोऑर्डिनेट है थ्री माइनस जो स्मॉलर कोऑर्डिनेट है वो है माइनस फाइव। तो आप यहाँ पर इसको फर्दर सॉल्व करेंगे थ्री, ये minus minus will get plus three plus five, तो आपको आंसर मिल जाएगा एट। तो आप यहाँ पर लिखेंगे the distance between point A and point E is eight centimetre. तो इस तरीके से हम डिस्टेंस मालूम कर सकते हैं। चलिए एक और एग्जांपल ले लेते हैं, उससे आपको डिस्टेंस का कॉन्सेप्ट और अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको अगर डिस्टेंस ऑफ ए सी मालूम करना है तो डिस्टेंस ऑफ ए सी, तो सबसे पहले हम देखेंगे कोऑर्डिनेट ऑफ point A क्या है। तो आप देखेंगे coordinate of point A is minus five. उसी तरीके से कोऑर्डिनेट ऑफ point C क्या है, coordinate of point C is minus two. तो हम देखेंगे which one is greater, minus five is greater, minus two is greater. तो आप देखेंगे कि माइनस टू ग्रेटर है। तो यहाँ पर हमारा फॉर्मूला है distance of A C is equal to larger coordinate minus smaller coordinate. अब इसमें देखेंगे टू ये लार्जर कोऑर्डिनेट है, तो सबसे पहले हम लिखेंगे minus two minus smaller coordinate, minus five smaller coordinate है तो हम यहाँ पर लिखेंगे माइनस फाइव। इसको फर्दर सॉल्व करेंगे minus two minus minus get plus five is equal to five में से टू अगर माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा थ्री। तो ये जो भी डिस्टेंसेस मिलते हैं आपको पॉजिटिव वैल्यूज इनकी मिलती है, क्योंकि डिस्टेंसेस हमेशा पॉजिटिव होते हैं। अब हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है बिटवीननेस। बिटवीननेस मतलब कौन किसके बीच में है, कौन किसके दरमियान है। अब जैसे कि यहाँ पर तीन फिगर्स आप देख रहे हैं। If P Q R are three distinct points and collinear, ये यहाँ पर ये फिगर नंबर वन है, ये फिगर नंबर टू है और ये फिगर नंबर थ्री है। तो आप फिगर नंबर वन टू थ्री के अंदर आप ऑब्जर्व कीजिए पी क्यू आर ये एक ही लाइन के ऊपर एग्जिस्ट करते हैं, इस वजह से ये पॉइंट्स को लीनियर पॉइंट्स कहलाते हैं। तो अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि point Q ये बीच में है, किसके बीच में है, P और R के बीच में है। उसी तरह यहाँ पर point R ये point P और point Q के दरमियान है। उसी तरह point P point R और point Q के बीच में है। तो इस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं बिटवीननेस की प्रॉपर्टी। तो स्टूडेंट इन फिगर को देखने के बाद आपको आसानी से पता चल जाएगा कि कौन सा point कौन से दो point के बिटवीन में है। लेकिन अगर आपको कोऑर्डिनेट दिए जाते हैं तो कोऑर्डिनेट से आप मालूम कर सकते हैं कौन सा point कौन से point के दरमियान है। तो उसके लिए आपको फार्मूला याद रखना पड़ेगा। तो इस फिगर के लिए हम फार्मूला इस तरीके से लिखेंगे, distance of P R is equal to distance of P Q plus distance of Q R. अगर ये प्रूव हो जाता है कि पी आर का जो डिस्टेंस है पी क्यू के डिस्टेंस के और क्यू आर डिस्टेंस के एडिशन के बराबर है, तो आप बोलेंगे कि point Q ये बिटवीन में है। किसके बिटवीन में है, पी एंड आर के बिटवीन। इसी तरह इस फिगर के लिए यहाँ पर हम लिख सकते हैं Distance of P Q is equal to distance of P R plus distance of R. इस फिगर के लिए आपके पास फार्मूला इस तरीके से आप लिख सकते हैं, distance of R Q is equal to distance of R P plus distance of P Q. तो अगर ये प्रूव हो जाता है तो आप बोल सकते हैं पी बिटवीन में है आर और क्यू के। ये फार्मूला अगर प्रूव होता है तो आप बोल सकते हैं point are between में है पी क्यू के। और इसी तरीके से ये फार्मूला अगर प्रूव होता है तो आप बोल सकते हैं कि point क्यू बिटवीन में है point पी और आर के। Hope you understood the concept. अब हम एक एग्जांपल लेकर बिटवीननेस की प्रॉपर्टी समझते हैं। On a number line point A, B and C are such that distance of A B is equal to 5, distance of B C is equal to 11, distance of A C is equal to 6। अब इस एग्जांपल में बच्चों डिस्टेंस ऑफ ए बी 5 है, डिस्टेंस ऑफ बी सी 11 है और डिस्टेंस ऑफ ए सी 6 है। तो 5, 11 और 6 में जो बड़ा डिस्टेंस है, जो ग्रेटर डिस्टेंस है वो है 11। तो समय पहले हम यहाँ पर लिखेंगे इसके सोल्यूशन में distance of B C is equal to 11, उसको हम इक्वेशन नंबर 1 नाम। अब हमें क्या करना है, बाकी दो जो डिस्टेंसेस है उनका हमें प्लस करना है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे distance of A B plus distance of A C, दोनों का हम प्लस करेंगे। डिस्टेंस ऑफ ए बी कितना है स्टूडेंट, 5 है, और डिस्टेंस ऑफ ए सी कितना है, 6 है। तो यहाँ पर हमें मिल गया 11। तो ये हमें मिल गया है distance of A B plus distance of A C. इसको हम इक्वेशन नंबर 2 नाम देंगे। अब इक्वेशन नंबर 1 और इक्वेशन नंबर 2 को आप ऑब्जर्व कीजिए तो आप देखेंगे डिस्टेंस ऑफ बी सी भी 11 मिल गया है और distance of A B plus distance of A C दोनों का प्लस करने पर 11 मिल गया है। इसका मतलब equation number 1 equation number 2 equal है। तो आप लिखेंगे from equation number 1 and आप ये लिख सकते हैं distance of B C is equal to distance of A B plus distance of A C. Okay student, ये प्रूफ हो गया है। इस वजह से आप बोल सकते हैं बी सी एक सेगमेंट है, उसके जो बिटवीन में है वो है point ए। अब यहाँ पर आप देखेंगे डिस्टेंस ऑफ बी सी कितना दिया गया था स्टूडेंट, 11 दिया गया था। डिस्टेंस ऑफ ए बी कितना दिया गया था, 5 दिया गया था। और डिस्टेंस ए सी कितना दिया गया था, 6 दिया गया था। तो 5 प्लस 6 करते हैं तो आपको मिलता है 11, यानी कि 11 किसका डिस्टेंस है, बी सी का डिस्टेंस है। इस वजह से आप बोलेंगे B dash A dash C, यानी कि ए बिटवीन में है बी और सी के, यानी कि तीनों कोलिनियर है। We hope that you have understood the concept. हम उम्मीद करते हैं स्टूडेंट के आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आए होंगे। अगर आपको हमारी कोशिश पसंद आती है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you for watching our videos.